Hello friends, welcome to the Learn and Fun. तो बच्चों, मेरा नाम है अक्षय अग्रवाल और काफी लंबे समय से आप लोगों की एक डिमांड आ रही थी कि सर साइंस के लेक्चर्स तो आपके चैनल पर कंटिन्यूअसली मिल रहे हैं, ठीक है, लेकिन Maths के, के लिए क्या करें, क्योंकि Maths के लेक्चर आपको नहीं मिल रहे थे। आशु सर आपको Physics एंड Chemistry तो आपको बहुत ही बढ़िया तरीके से आपको लेक्चर्स मिल रहे थे, लेकिन अभी कुछ टाइम से Biology के लेक्चर भी आपको मिलना स्टार्ट हो गए हैं। अभी Maths के लेक्चर काफी लंबे समय से पेंडिंग थे। तो जी हाँ बच्चों, मैं आ चुका हूं आपके CBSE Class 12 के टर्म 2 की प्रिपरेशन में जान डालने। जी हाँ बच्चों, अगर आपको अभी लग रहा है कि किसी भी वजह से आपके मार्क्स कम हो सकते हैं, या फिर आपको लग रहा है कि अभी आपकी प्रिपरेशन नहीं हो पाई है, या फिर हो सकता है कि आपको लगता हो कि पहले आपने थोड़ा सीरियस होकर के पढ़ाई नहीं करी, इसके वजह से आप अब एग्जाम में अच्छा स्कोर नहीं कर सकते, तो बच्चों ऐसा सोचने की जरूरत नहीं है। देखो बच्चों, जरूरत यहां पर इस चीज की है क्योंकि टाइम हमको मालूम है कि बहुत ही लिमिटेड बचा है। 15 से 20 डेज का टाइम है हमारे पास Maths के पेपर के लिए। देखिए मैं Maths के पेपर को लेकर के चलूंगा, ठीक है। वैसे तो 26 ऑफ अप्रैल से एग्जाम स्टार्ट होंगे, बट उसके अलावा Maths का पेपर आपका जून में पड़ रहा है, मई में पड़ रहा है, ठीक है बच्चों। तो उसके अकॉर्डिंग हमें यहां पर आपका प्रिपरेशन करना है। लेकिन एक चीज को ध्यान में रखेंगे कि जितना भी टाइम होगा इसमें हमें बहुत ज्यादा हार्डवर्क की रिक्वायरमेंट है, ठीक है, और हार्डवर्क के साथ साथ थोड़ा सा स्मार्ट वर्क। देखो सिलेबस कवर किया जा सकता है। अब सोचो कि अगर मैं एक बुक उठा करके एक एक एक्सरसाइज का एक एक क्वेश्चन सॉल्व करने की कोशिश करूं, यानी कि केवल और केवल अब बुक के क्वेश्चन सॉल्व करने बैठ जाओगे, तब तो देखो अब टाइम कम बचा है, क्योंकि सिलेबस इतना सारा है, क्वेश्चंस इतने सारे, एक एक एक्सरसाइज में 40 टू 45 क्वेश्चंस हैं, तो समझ लो टाइम तो बहुत ज्यादा जाने वाला है। लेकिन अब, अब स्मार्ट वर्क यहां पर यह कहता है कि अब हमें उन क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करना है जिनके एग्जाम्स में आने की प्रोबेबिलिटी सबसे ज्यादा है। जी हाँ, प्रोबेबिलिटी बाद में पढ़ेंगे, लेकिन उन क्वेश्चंस को पहले पढ़ेंगे जो एग्जाम में जिनके आने के चांस ज्यादा है, यानी कि जो मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस हैं या मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वो भी टर्म 2 के पैटर्न पर बेसिस पर। जो टॉपिक डिलीटेड है उनके क्वेश्चंस हम बिल्कुल भी सॉल्व नहीं करेंगे और केवल फोकस उस पर रहेगा जो टर्म 2 के एग्जाम में आना है। सैंपल पेपर पर फोकस रख करके हम प्रिपरेशन करेंगे तो इन 15 दिनों में भी आप बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हो, मतलब कि 40 मार्क्स स्कोर आप इजीली कर सकते हैं अगर आप अभी भी बिल्कुल टाइट होकर के पढ़ाई स्टार्ट कर दो। अभी भी अगर आप केयरलेस रहोगे यार तो मान के चलो कि फिर स्कोर नहीं करोगे। ये ये जो टाइम बहुत ही क्रूशियल है, इस टाइम पर अगर आपने अच्छे से फोकस कर लिया तो बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हो, ठीक है। पूरी स्ट्रेटजी है मेरे पास, उसकी टेंशन मत लो। किस तरीके से आपको 40 मार्क्स तक लेके जाना है इसकी पूरी स्ट्रेटजी है मेरे पास, और विश्वास करो उस स्ट्रेटजी को अगर आप फॉलो करोगे तो आप गारंटीड, गारंटीड मार्क्स स्कोर कर पाओगे। इस बात की मेरी गारंटी है। पेपर देकर क्या होगा ना तो बोलोगे मुझसे सर कैसा, बिल्कुल यही चीज आप करके आना है, ठीक है बच्चों। आइए स्ट्रेटजी को सबसे पहले समझते हैं क्या है मेरी स्ट्रेटजी। बच्चों देखिए, एक सिंपल सा फंडा अगर हम यहां पर समझे कि कैलकुलस जो कि आपके एग्जाम में टर्म टू के पोर्शन में आपका 18 मार्क्स का आना है। छोड़ो टर्म टू का सिलेबस डायरेक्टली हम ऐसे समझ सकते हैं कि भाई आपके Maths की दो बुक है, एक है पार्ट वन, दूसरा है पार्ट टू। पार्ट वन में बच्चों अगर मैं बात करूं तो आपका वो पूरा का पूरा पोर्शन टर्म वन में आया और पार्ट टू में अगर देखा जाए तो ये आपका टर्म टू में आने वाला है, सिर्फ एक चैप्टर को छोड़ करके, वो है आपका एलपीपी, लीनियर प्रोग्रामिंग प्रॉब्लम, वो टर्म वन में आपका आ गया था। अब बच्चों खुद समझिए कि आपका पार्ट टू में कौन कौन से टॉपिक है। आपका इंटीग्रल कैलकुलस पूरी इन्वॉल्व है, मतलब कि इंटीग्रेशन, एप्लीकेशन ऑफ इंटीग्रेशन, उसके बाद डिफरेंशियल इक्वेशन। ठीक है, इस बात की तो गारंटी है कि एप्लीकेशन ऑफ इंटीग्रेशन में अगर आप ध्यान से समझो तो बहुत ही लिमिटेड पोर्शन आना है जिसमें आपका एरिया बिटवीन टू कर्व वाला पोर्शन पूरा डिलीटेड है। ठीक है बच्चों, एरिया बिटवीन टू कर्व वाला पोर्शन पूरा डिलीटेड है, तो उससे बहुत बड़ा बर्डन आपका कम हो जाता है। सिर्फ एक कर्व और लाइन के बीच में बनने वाले जो एरिया है उसका हमें फाइंड करने को आएगा, तो वो बहुत बड़ा टास्क नहीं है, कुछ ही क्वेश्चंस में हम करके बहुत अच्छे से उसको सीख सकते हैं। तो अगर आप ध्यान से समझिए तो ये बहुत ही इजी पोर्शन बचा। डिफरेंशियल इक्वेशन बहुत ही आसान है, उसकी चिंता मत करना, डिफरेंशियल इक्वेशन बहुत अच्छे से करा दूंगा। तो इंटीग्रेशन बेसिक है, definite integration, integration, application of integration, differential equation. तो टोटल 18 मार्क्स बेटा तुमको यहां से 100% मिल जाएंगे, क्योंकि यहां पर कहीं मार्क्स कटने की गुंजाइश नहीं है अगर आपने क्वेश्चन सही किया है। बिल्कुल बोल रहा हूं बेटा, एप्लीकेशन और डेरिवेटिव होता तो मैं कहता कि हो सकता है कि थोड़ा बहुत गड़बड़ हो जाए, लेकिन यहां पर गड़बड़ होने के कोई चांस नहीं है। तो 18 मार्क्स बहुत ही इजीली स्कोर कर सकते हो। उसके बाद बच्चों वेक्टर एंड थ्री में आ जाए तो यहां पर बच्चों वेक्टर ट्रिपल प्रोडक्ट वगैरह वो सारा पोर्शन हट गया है। Normal dot product, scalar product, directional cosine, directional ratio, ये बहुत सिंपल चीजें हैं, बहुत ही आसान है। मतलब कि ये जो वेक्टर इन थ्री डी आप ट्वेल्थ क्लास में पढ़ रहे हो बहुत ही लिमिटेड है, बहुत ही आसान है। तो इसको भी अगर आपने बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप अगर पढ़ लिया तो इजीली आप पूरा का पूरा ये जो यूनिट फोर हम बोल सकते हैं, यानी कि सॉरी यूनिट फोर है, हाँ जी, फोर्टीन मार्क्स का हो जाएगा। उसके बाद बच्चों आपकी प्रोबेबिलिटी, प्रोबेबिलिटी इलेवेंथ क्लास में आप पढ़ करके आए हो, बस यहां पर कुछ आपका जैसे कि कंडीशनल प्रोबेबिलिटी है और थ्योरम है, उन सभी चीजों को थोड़ा सा और अच्छे से करेंगे तो एट मार्क्स यहां पर स्कोर करना है। वैसे देखा जाए तो बहुत ही सिलेबस थोड़ा सा बड़ा है, लेकिन अगर आप सिलेक्टिव क्वेश्चंस पर फोकस करो, ये नहीं कि एकदम से सभी चीजों पर फोकस करते चले जा रहे हो, एक एक क्वेश्चन एक एक एक्सरसाइज करने बैठ रहे हो तो प्रॉब्लम आएगी। अदरवाइज सिलेक्टिव फोकस रखोगे, सिलेक्टिव क्वेश्चन सेलेक्ट करोगे तो आप इजीली टाइम पर फिनिश कर सकते हो। अभी हमारा गोल क्या है बच्चों, हमारा फोकस ये है कि जो कैलकुलस वाला पोर्शन है, ठीक है, कैलकुलस वाले पोर्शन को यानी कि application of integration, differential equation और इंटीग्रेशन, इसको हम फाइव लेक्चर्स में आपका फिनिश करने वाले हैं। कितने में? फाइव लेक्चर्स में। जी हाँ, फाइव लेक्चर्स में आप बहुत बढ़िया तरीके से कैलकुलस कवर कर सकते हो, मतलब कि फाइव लेक्चर आपको मिल जाएंगे, इसमें बढ़िया से कवर हो जाएगा। उसके बाद वेक्टर इन थ्री डी, इसके लिए बच्चों हम आपका फोर लेक्चर्स अलग से डिवाइड कर देंगे, ठीक है, तो नाइन लेक्चर्स तो आपको यहां पर हो गए। उसके बाद प्रोबेबिलिटी पर बच्चों अगर हम थ्री लेक्चर्स देते हैं तो इजीली आपका अगर हम देखें तो ट्वेल्व डेज में ये पूरा का पूरा पोर्शन हम कवर कर सकते हो। और अभी इतना टाइम आपके पास है क्योंकि आगे पर एग्जाम के लिए जो गैप मिलने वाला है वो भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, तो उन सभी चीजों को हम करने वाले हैं। तो इसमें आपका पूरा का पूरा जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है, मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चंस है, सब के सब कवर हो जाएंगे, ठीक है। उसके बाद सैंपल पेपर के डिस्कशन है, ये सारी चीजें आपको हो जाएंगी, तो बेफिक्र रहो, बहुत अच्छे से आप कर सकते हो। चलिए, तो सबसे पहले बच्चों अगर मैं इंटीग्रेशन की बात करूं, जो कि आपका पहला चैप्टर है टर्म टू के सिलेबस के लिए, अगर मैं बात करूं तो इसमें बहुत सारी चीजें हैं, लेकिन हमारा फोकस किन किन चीजों पर होना है आप देख सकते हैं। ज्योमेट्रिकल इंटरप्रिटेशन ऑफ इंटीग्रेशन, इस पर अब हम नहीं जाएंगे, ठीक है। क्या होता है हमको मालूम है कि डिफरेंशिएशन का एकदम कन्वर्स है, अपोजिट है, ठीक है, बट यहां पर हम उस पर नहीं जाएंगे। हमारा फोकस सीधे रहेगा बच्चों किस पर, कुछ प्रॉपर्टीज ऑफ इंडेफिनिट इंटीग्रेशन की क्या प्रॉपर्टीज होती हैं, उसके बाद मेथड्स ऑफ सॉल्यूशन की किस तरीके से हम इंटीग्रेशन इंटीग्रल इंटीग्रल को सॉल्व करेंगे उस पर बात करेंगे। जो भी मेथड्स है, सब्स्टिट्यूशन मेथड है, उसके बाद पार्शियल फ्रैक्शन है, है ना, इन सभी चीजों पर अच्छे से फोकस करेंगे बच्चों, और ये सारी चीजें आपकी यहां पर आएंगी। फिर डेफिनेट इंटीग्रेशन आएगा, जिस पर बेस्ड कुछ सिलेक्टिव क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट है। लॉग साइन एक्स है, लॉग कॉस एक्स है, ये कुछ ऐसे हैं zero to pi by two के इंटरवल में, ठीक है। ये ऐसे हैं कि ये इनमें से एक क्वेश्चन हर हाल में आपको देखने को मिलता है, तो उस टाइप के क्वेश्चंस को हम यहां पर सॉल्व करेंगे। और बेसिकली यहां पर अगर आप देखो लिमिट एज अ सम, ये पूरी एक्सरसाइज डिलीटेड है, ठीक है बच्चों। फंडामेंटल थ्योरम ऑफ कैलकुलस में केवल इसका स्टेटमेंट पढ़ना है और इस पर बेस्ड कुछ क्वेश्चंस, ठीक है, इसके प्रूफ वगैरह पर हमें बिल्कुल भी नहीं जाना है, ठीक है बच्चों। और कुछ प्रॉपर्टीज ऑफ डेफिनेट Integrals वो आपकी इंपॉर्टेंट है, जिसमें से सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट आपका किंग रूल है। तो बस किंग रूल को पढ़ करके अच्छे से चले जाओ तो किंग रूल पर बेस्ड प्रॉपर्टी से इजीली टैकल हो जाती है सारी चीजें, ठीक है। तो प्रॉपर्टीज भी टेंशन नहीं है, पूरा चैप्टर हम बहुत अच्छे से कर सकते हैं। तो सबसे पहले बच्चों आज के इस लेक्चर में अगर हम बात करें तो इंटीग्रेशन क्या है, उसकी प्रॉपर्टीज क्या है, और उसके बाद बच्चों आपका सब्स्टिट्यूशन मेथड, इस पर हम आज फोकस करेंगे और इसके क्वेश्चंस को अच्छे से सॉल्व करने वाले हैं। चलिए जी, तो बच्चों सबसे पहले बेसिक फॉर्मूलाज आपको अब लर्न होने चाहिए, ऑलरेडी आप लोग लर्न कर चुके होंगे, नहीं किया है तो एक बार अच्छे से नजर मार लो। जैसे कि डिफरेंशिएशन होता है, डिफरेंशिएशन की एज इनवर्स प्रोसेस आपका क्या है, इंटीग्रेशन। ठीक है, for example x to the power n plus one अगर आपके पास कोई फंक्शन है तो उसका डिफरेंशिएशन होता है n plus one into में x to the power n। तो अब आप देख सकते हो कि x to the power n का integration x to the power n plus one upon में n plus one. ये कांस्टेंट यहां पर c ऐड होता है क्योंकि हमारे पास जो डिफरेंस मतलब कि इंटीग्रेट करने पर जो फंक्शन मिलता है वो एक एक फंक्शन नहीं होता, वो फैमिली ऑफ कर्व को रिप्रेजेंट कर रहा होता है। किसको रिप्रेजेंट कर रहा होता है बच्चों? फैमिली ऑफ कर्व को रिप्रेजेंट कर रहा होता है। इस वजह से फॉर एग्जाम्पल आप बेसिक चीज इसको जानते ही होंगे कि सी ऐड क्यों करते हैं। कई बार बच्चे इसको ऐड करने में गलती कर देते हैं। फॉर एग्जाम्पल एक फंक्शन है आपके पास, मान लो टू एक्स प्लस में थ्री, ठीक है बच्चों। दूसरा फंक्शन है आपके पास, मान लो आपके पास टू एक्स प्लस में फोर, तीसरा फंक्शन है आपके पास टू एक्स प्लस में आपका फाइव, ठीक है बच्चों। ये आपके पास मान लो फंक्शन दे रखे हैं, ठीक है। अब अगर मैं यहां पर एक सेकेंड इनको हम इंटीग्रेट अगर मैं करना है, चलिए ऐसे करो इसको, एक सेकेंड, इसको हम इस तरीके से कर सकते हैं, ठीक। कोई कांस्टेंट अगर हमने ले लिया फॉर एग्जांपल, ठीक है, कोई कांस्टेंट है बच्चों वन इंटू में dx, ठीक है, कोई कांस्टेंट है, इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो क्या मिलेगा बच्चों हमारे पास, x के इक्वल आएगा, ठीक है बच्चों। अब अगर आप ध्यान से समझिए कि x को डिफरेंशिएट करने पर हमको क्या मिलने वाला है बच्चों, वन मिलने वाला है, तो ये इसकी इनवर्स प्रोसेस होगी, ठीक है बच्चों। सिमिलरली अगर आप यहां पर देखो कि x to the power n, अब सोचना यहां पर है ना कि अगर मैं आपसे ये बोलूं कि आपके पास x प्लस में c है, x प्लस में मान लो आपके पास c है, x को डिफरेंशिएट करने पर वन मिलता है तो वन का इंटीग्रेशन x हो गया। सोचो अगर मैं सोचूं कि x प्लस सी को डिफरेंशिएट करूं d by d x of x plus c, तो ये हमेशा क्या आएगा बच्चों आपका वन के बराबर आएगा, ठीक है। D by d x of x plus c आपके पास क्या आएगा, वन के बराबर। अब चाहे यहां पर c के प्लेस पर a one two three four five six कुछ भी रख दो, यानी कि x plus one, x plus two, x plus three, x plus four, इन सभी फंक्शंस का डिफरेंशिएशन क्या मिलेगा, वन मिल रहा है। मतलब क्या हुआ कि वन का इंटीग्रेशन एक तरीके से देखा जाए तो x प्लस सी के फॉर्म के जितने भी कर्व्स हैं उन सभी को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है बच्चों। इसलिए कांस्टेंट टर्म यहां पर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। एग्जाम में अगर आप ये नहीं करोगे तो आपके मार्क्स कट जाएंगे, तो कांस्टेंट टर्म ऐड करना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो इस तरीके से सारे फॉर्मूले हो गए, cos x का integration sin x plus c, sin x का इंटीग्रेशन माइनस का cos x प्लस सी, पूरी इनवर्स प्रोसेस चल रही है, ठीक है। cos x का डिफरेंशिएशन क्या होता था, माइनस में sin x, तो अब sin x का होता है माइनस में cos x, ठीक है बच्चों। चलिए इस तरीके से सारे फॉर्मूले हो गए, sec स्क्वायर x का tan x plus c, cosec square x का माइनस में cot x plus c, sec x into में tan x का आपका sec x क्या हो गया, cosec x इंटू में cot x आपका माइनस में cosec x हो गया। उसके बाद बच्चों ये आपके पास इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन के डेरिवेटिव हो गए d by d x of one minus x square, square root one minus x square, sine inverse x, minus one upon square root one minus x square, cos inverse, minus का कॉस इनवर्स एक्स के बराबर। इस तरीके से आपके फॉर्मूले हो गए इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन के। ठीक है बच्चों, चलिए उसके बाद बच्चों ये sec inverse, cosec inverse, e to the power x का derivative e to the power x होता है, तो इंटीग्रेशन भी as it is e to the power x plus c आ गया। वन अपॉन एक्स का डेरिवेटिव, लॉग एक्स का डेरिवेटिव क्या होता है, वन अपॉन एक्स, तो वन अपॉन एक्स का इंटीग्रेशन लॉग ऑफ एक्स के बराबर हो गया। A to the power x का integration a to the power x upon log a plus c, ये आपके कुछ बेसिक फॉर्मूलाज हो गए। ठीक है बच्चों, चलिए अब प्रॉपर्टीज ऑफ इंडेफिनिट इंटीग्रेशन की अगर मैं बात करूं या Integrals की बात करूं, तो बच्चों जैसे कि आपको मालूम है the process of differentiation and integration are inverse of each other. ये क्या है, एक दूसरे की इनवर्स है। बिल्कुल हमेशा इस चीज को दिमाग में रखिएगा। तो अगर मैं बोल रहा हूं कि अगर मैं इंटीग्रल फंक्शन का डेरिवेटिव करता हूं, ध्यान समझना, ये इंटीग्रल है, integral of f x into d x, अगर मैं इसको डेरिवेट करता हूं यानी कि डिफरेंशिएट करता हूं तो ये आपको एफ एक्स के इक्वल आ जाता है। किसके इक्वल आ जाता है बच्चों, एफ एक्स के इक्वल आ जाता है, है ना। तो इस तरीके से मैं बोल सकता हूं बच्चों कि integration of f dash x into dx जो होगा वो एफ एक्स प्लस सी के बराबर होगा, जहां पर सी आपका कोई भी आर्बिट्रेरी कांस्टेंट हो सकता है। ठीक है, कोई भी कांस्टेंट हो सकता है उसके अकॉर्डिंग। ठीक है, चलिए, यानी कि integration of f dash x, f dash x का मतलब है d by d x of f x को डिनोट कर रहा है, तो d by d x of f x into d x equal to f x plus c के बराबर हो गया। ठीक है, तो फंक्शन का integration represent the family of curve, not a singular function. ठीक है, जब हम डेफिनेट इंटीग्रेशन पर बात करते हैं तब हमें एक पर्टिकुलर फंक्शन मिल जाता है। ठीक है, लेकिन इंडेफिनिट इंटीग्रेशन में हमें फंक्शन को इंटीग्रेट करने पर फैमिली ऑफ कर्व मिलता है, यानी कि फंक्शंस की फैमिली मिलती है। ठीक है, पूरा परिवार आता है, अकेले कोई नहीं आता है। चलिए, है ना, जब भी आप कार्ड में लिख करके बोलते हो ना कि आपने अगर नाम लिख दिया किसी का, ठीक है, तो लोग समझते क्या है कि भाई पूरी फैमिली को इनवाइट किया है, या और विद फैमिली लिख दिया तो पूरी फैमिली को इन्वॉल्व कर दिया। लेकिन अगर किसी पर्टिकुलर पर्सन का नाम लिख दिया जाएगा, लिमिट लगा दी आपने, तो अब वो एक पर्टिकुलर पर्सन ही आपके यहाँ पर कार्ड में इन्विटेशन में आएगा। ठीक है, इसलिए कार्ड में लिखा जाता है ना विद फैमिली, क्यों? क्योंकि पूरी फैमिली को इन्वाइट किया जा रहा है। चलिए, ये हो गया बच्चों। इसके बाद अगर नेक्स्ट में बात करूं, two indefinite integral with the same derivative, ठीक है, दो इंडेफिनिट इंटीग्रल जिनका डेरिवेटिव सेम है उनको हम इक्विवेलेंट बोलते हैं। क्यों? क्योंकि वो सेम फैमिली ऑफ कर्व को रिप्रेजेंट करते हैं, that's why they are called equivalent. ठीक है, वो इक्विवेलेंट फंक्शन आपके कहलाएंगे। नेक्स्ट में बच्चों, फॉर एनी रियल नंबर, अब अलजेब्रा ऑफ Integrals देख लेते हैं कि अगर किसी फंक्शन में कोई कांस्टेंट के से मल्टीप्लाई करते हो तो integration of k f x d x equal to K into में integral of f x into d x, मतलब k into में integral of f x d x plus में c के बराबर हो जाएगा, ठीक है। उसके अलावा बच्चों प्रॉपर्टी थर्ड एंड फोर्थ को अगर आप कंबाइन कर दो, ठीक है, I think यहां पर थर्ड प्रॉपर्टी मिस हो गई है। चलिए थर्ड प्रॉपर्टी एक्चुअल में अगर मैं बात करूं तो कुछ इस तरीके से थी। थर्ड प्रॉपर्टी यहां पर मैं लिख देता हूं। थर्ड प्रॉपर्टी बच्चों यहां पर मैं आपके लिए मेंशन कर देता हूं क्योंकि शायद वो स्किप हो गया। थर्ड प्रॉपर्टी ये है कि integration of f x plus में जी ऑफ एक्स, ठीक है बच्चों, और इंटू डी एक्स, तो ये किसके इक्वल होगा, integration of f of x, ठीक है बच्चों, डी ऑफ एक्स प्लस में integration of g of x into में डी ऑफ एक्स, ठीक है। तो ये आपके पास बच्चों अगर मैं बोलूं आपका थर्ड प्रॉपर्टी हो गई। चलिए, और फोर्थ हो गई k into f of x d x equal to k integral of f x d x. तो अगर हम कंबाइन कर दें तो k one f one, k two f two, k n f n, इसका इंटीग्रल क्या हो जाएगा बच्चों, k one f one x into d x, k two f two x into d x, k n f n x into में डी एक्स। तो अलग अलग आपका सेपरेट सेपरेट हम इंटीग्रेशन निकाल सकते हैं, ठीक है। यानी कि दो फंक्शंस के दो कम, दो फंक्शंस के सम का इंटीग्रेशन उनके अलग अलग इंटीग्रेशन के सम के इक्वल होता है, ठीक है बच्चों। तो ये आपके पास निकल करके आ गया। क्लियर है? यहां पर कोई डाउट हो तो बता सकते हो, कोई डाउट है तो बता सकते हो, ठीक है। यहां पर क्लियर समझ में आ गया है ना, कुछ है नहीं, बेसिक प्रॉपर्टीज है। चलो जी, तो अब आते हैं क्वेश्चंस पर। तो बेसिक इंटीग्रेशन सबसे पहले, सबसे पहले बेसिक क्वेश्चन के साथ में स्टार्ट करेंगे। X to the power three minus one upon में एक्स स्क्वायर इंटू में dx लिखा हुआ है, ठीक है। इसको इंटीग्रेशन इंटीग्रेट करना है बच्चों, तो सबसे पहले आप क्या करोगे, देखो सिंपल सा आपने क्या किया यहां पर x to the power two को अगर आप डिवाइड कर दो तो x क्यूब अपॉन में एक्स स्क्वायर माइनस में वन अपॉन में एक्स स्क्वायर और ये इंटू में आपका dx बन जाएगा। अब अगर आप इसको देखो तो ये बन जाएगा x इंटू में dx और माइनस ये हो जाएगा आपका x to the power minus two into में dx के बराबर, है ना। तुरंत हमने x to the power two से डिवाइड कर दिया और अलग अलग इंटीग्रेट कर लिया। X का इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा बच्चों, ये बन जाएगा आपके पास एक्स स्क्वायर अपॉन में टू। यहां पर देखिए x की पावर माइनस टू है तो minus two plus one upon में माइनस टू प्लस वन, तो बच्चों ये बेसिकली आप प्लस में c, तो ये क्या बन गया बच्चों, x square by two, okay, plus में x की पावर माइनस वन, ओके, प्लस में x की पावर माइनस वन एंड प्लस में c। ये आपके पास बच्चों क्या आ गया, इंटीग्रेशन आ गया आपका फर्स्ट वाले का। सिंपल, ये सिंपल इंटीग्रेशन डायरेक्ट फॉर्मूले के पर based, x to the power n into d x equal to x to the power n plus one upon में n प्लस वन, तो सिंपली अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। ये क्वेश्चन आपको वन से टू मार्क्स में पूछा जा सकता है। हालांकि टर्म टू में आपका जो नंबर्स का वेटेज है वो two three and four marks का ही है, है ना। तो जो भी क्वेश्चंस आएंगे वो टू मार्क्स के, थ्री मार्क्स के और फोर मार्क्स के आएंगे। कोई ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन नहीं आएगा, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन नहीं आएगा, सारे क्वेश्चन आपको फुली सब्जेक्टिव बेस्ड आने वाले हैं, ठीक है। इस बात को तो क्लियर है ना। खैर क्वेश्चंस अगर बदल भी सकते हैं तो चिंता की बात नहीं, वो भी कर लेंगे। इसी तरह x to the power two by three plus one into d x, simple formula apply करोगे आ जाएगा। X to the power three by two plus में two e to the power x minus का वन बाई एक्स। तो सिंपली अगर मैं थर्ड वाले को सॉल्व करूं तो थर्ड वाले पर क्या देख रहे हो, इंटीग्रेट करो तो अलग अलग इंटीग्रेट करोगे तो x to the power three by two into d x plus में टू इंटू में e to the power x into में डी एक्स माइनस में वन अपॉन एक्स इंटू में आपका डी एक्स। तो क्या बनेगा बच्चों, x की पावर थ्री बाई टू प्लस में वन अपॉन में थ्री बाई टू प्लस में वन, ये बन गया आपके पास two e to the power x और ये बन गया माइनस में log mod of x plus में आपका सी। ये क्या बन गया बच्चों, ये बन गया फाइव बाई टू, तो मतलब कि बना टू अपॉन में फाइव एक्स की पावर फाइव बाई टू प्लस में two e to the power x minus में log mod of x plus में आपका सी। ये आपके पास बच्चों इसका इंटीग्रेशन आ गया। सिंपली फॉर्मूले अप्लाई कर रहा हूं और कुछ भी नहीं है। तो पहले तो जितने बेसिक फॉर्मूलाज हैं, बेसिक फॉर्मूला वो एकदम यहां पर बैठे होने चाहिए। कई बार बच्चे जल्दबाजी में गलती क्या कर देते हैं कि डिफरेंशिएशन अप्लाई कर देते हैं इंटीग्रल के बेसिस पर, और उससे तो महापाप, समझ रहे हो, महापाप हो जाएगा अगर आपने टर्म टू में ये गलती कर दी, समझ रहे हो। चलो आगे बढ़ते हैं। अगला है बच्चों फाइंड द फॉलोइंग Integrals. इस इंटीग्रल को फाइंड करना है। Integration of sec square x upon में cosec square of x into dx. बच्चों देखिए सिंपल सी बात है कि आपका जो 85% जो क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आएंगे वो सीबीएसई यानी कि एनसीईआरटी टेक्स्ट बुक से आएंगे, ये गारंटी है। यानी कि आपको यहां पर सिर्फ इतना करना है कि जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वो सॉल्व करो जो कि आपका एनसीईआरटी पर बेस्ड है। अलग अलग क्वेश्चन है वो बाद के बाद में देखना, क्योंकि वो बाद में आएंगे, वो कभी कई कई सालों में एक बार आता है तो आपको लगता है कि बहुत पॉपुलर है। अदरवाइज एनसीईआरटी पर ही बेस्ड क्वेश्चन रखना, वहीं से क्वेश्चन आएगा। और कोविड के चक्कर में तो इस बार बहुत प्रोबेबिलिटी है कि 900% सिलेबस ही एनसीईआरटी से बनाया जाएगा, ठीक है। चलिए integration of sec square x upon में cosec square of x into dx, जल्दी से बताओ इसका इंटीग्रेशन क्या होगा, ठीक है। बहुत सिंपल है, अगर आप ध्यान से देखो सेक स्क्वायर एक्स को हम लिख सकते हैं वन अपॉन में आपका कॉस स्क्वायर एक्स, और one upon cos square x को लिख सकते हैं बच्चों यहाँ पर साइन स्क्वायर ऑफ एक्स, ठीक है। तो ये बन गया इंटू में डीएक्स, तो ये बन गया बच्चों आपके पास tan square of x into में डीएक्स।
है ना। अब टेन स्क्वायर ऑफ एक्स बन गया। अब यहां पर आप ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी यूज कर सकते हो कि भाई हमको मालूम है कि सेक स्क्वायर एक्स माइनस में टेन स्क्वायर एक्स की वैल्यू क्या होती है, याद है ना सबको, सेक स्क्वायर एक्स माइनस में टेन स्क्वायर ऑफ एक्स की वैल्यू आपके पास वन के बराबर होती है। तो अगर मैं टेन स्क्वायर एक्स की वैल्यू की बात करूं तो ये बन जाएगा आपके पास sec square of x minus one into में आपका dx। तो ये बन गया आपके पास सिंपली क्या, इंटीग्रेशन आएगा टेन ऑफ एक्स माइनस में एक्स प्लस में सी, ये आपके पास बच्चों आंसर निकल के आ जाएगा। ठीक है बच्चों, सेक स्क्वायर एक्स का integration tan of x minus one का इंटीग्रेशन एक्स हो गया और प्लस में आपका सी, तो ये आपके पास निकल के आ गया। क्लियर है? फटाफट से आगे बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। Two minus three sine x upon में cos square of x, two minus में थ्री साइन एक्स अपॉन में आपका cos square of x dx, कैसे इंटीग्रेट करेंगे? दिमाग लगाओ, कुछ नहीं करना, कॉस स्क्वायर एक्स से आप डिवाइड कर दो। अभी क्या है, अभी यहां पर देखो क्वेश्चन पे फोकस करके ये देखो क्या कोई आइडेंटिटी अप्लाई हो सकती है, नहीं हो सकती है, मतलब कि आइडेंटिटी वाला कोई सीन ही नहीं है। अगर अप्लाई हो रही होती तो फिर बाद में सोचते। अभी सिंपली अगर आप डिवाइड करोगे तो ये स्टैंडर्ड फॉर्म की इंटीग्रेशन देगा, यानी कि टू और वन अपॉन, यानी कि टू अपॉन में cos square of x into में dx और माइनस में थ्री और यहां पर आपके पास साइन ऑफ एक्स अपॉन में आपके पास cos square of x into में dx। ठीक है, चलिए तो ये बन गया आपके पास integration two times sec square of x into में dx, और यहां पर क्या बनेगा थ्री, देखना कॉस स्क्वायर एक्स को लिखोगे कॉस एक्स इंटू में कॉस एक्स, तो sine x upon cos x means tan of x, तो ये बन जाएगा आपके पास टेन ऑफ एक्स इंटू में आपके पास सेक ऑफ एक्स और यहां पर बन गया आपके पास dx। क्लियर है? तो सॉल्व करेंगे बच्चों तो ये क्या बन जाएगा आपके पास टू सेक स्क्वायर एक्स का इंटीग्रेशन आपके पास बनेगा यहां पर टेन ऑफ एक्स और टेन एक्स इंटू में सेक एक्स का इंटीग्रेशन आपके पास बनेगा सेक ऑफ एक्स, तो माइनस में थ्री सेक ऑफ एक्स और प्लस में सी, ये आपके पास बच्चों इसका इंटीग्रेशन निकल करके आ गया। ठीक है बच्चों, टू टेन एक्स माइनस में थ्री सेक एक्स प्लस में सी, इसका इंटीग्रेशन आपको निकल करके आ गया। क्लियर है? कोई डाउट हो तो बच्चों पूछ सकते हो, सिंपल। चलो टू टेन एक्स माइनस में थ्री सेक एक्स प्लस में सी, ये आपके पास निकल करके आ गया किसका, इसका इंटीग्रेशन। बहुत ही सिंपल है, नॉर्मली हमने डिवाइड कर दिया। आगे पर बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, आ जाओ। अब ये क्वेश्चन है बच्चों आपकी जो प्रॉपर्टीज मैंने डिस्कस करी थी उस पर बेस्ड क्वेश्चन है कि भाई d of dx, d by dx of f x हमारे पास four x to the power three minus में three upon x to the power four given है और such that f of two equal to zero, then हमें एफ एक्स की वैल्यू फाइंड करनी है। एफ एक्स निकालना है, यहां पर d by d x of f x दिया गया है, सोचो दिमाग लगाओ कि d by d x of f x अगर आपके पास है जो कि है फोर एक्स क्यूब माइनस में थ्री अपॉन में x to the power four, तो लिख लो चाहे थ्री इंटू में x to the power minus four, ठीक है, ये गिवन है। हमें एफ एक्स की वैल्यू चाहिए। अगर मैं इसको इंटीग्रेट कर दूं किसके रिस्पेक्ट में बच्चों, विद रिस्पेक्ट टू एक्स। एक सेकेंड इसको ऐसे लिख लेते हैं। अगर मैं इसको इंटीग्रेट करूं, दोनों साइड को क्या कर दूं बच्चों, मैं इंटीग्रेट कर दूं with respect to x, dx कर दिया। चलो तो क्या बनेगा, d by d x of f x d x हमारे पास बन जाएगा किसके बराबर, एफ ऑफ एक्स के बराबर, और ये इक्वल टू आएगा four x to the power three, इसका integration x to the power four by four और माइनस में थ्री इंटू में x to the power minus four, है ना, minus four plus one upon में माइनस फोर प्लस वन, और यहां पर प्लस में कांस्टेंट सी ऐड कर दो, ठीक है बच्चों। तो ये बेसिकली क्या बन गया, f of x equal to हमें मिलेगा x to the power four और ये माइनस माइनस आपके पास बन गया प्लस, और ये बना आपके पास थ्री से थ्री कैंसिल, तो बना x to the power minus three, x to the power minus three and plus में आपके पास सी मिल गया। ओके, अब यहां तक आपको एक फंक्शन मिल गया जो कि फैमिली ऑफ कर्व को रिप्रेजेंट कर रहा है, है ना, जो कि फैमिली ऑफ कर्व। अब यहां पर इनिशियल कंडीशन गिवन है कि when x equal to two f x equal to zero. तो अगर मैं यहां पर x equal to to रखता हूं तो हमें एफ एक्स की वैल्यू क्या मिलती है बेटा, जीरो मिलती है, ठीक है। x equal to to रखने पर एफ एक्स की वैल्यू जीरो, यहां पर रखोगे बच्चों तो सिंपली ये आया जीरो, x की वैल्यू टू रखी तो टू की power four, okay, and plus में टू की पावर आपका माइनस थ्री एंड प्लस में सी। तो सॉल्व करोगे तो कितना आएगा, सिक्सटीन प्लस में वन अपॉन में आपका एट आ गया एंड प्लस में सी आ गया यहाँ पर। तो एलएचएस में अगर हम इसको ले आते हैं इक्वल टू जीरो, तो बेसिकली यहां पर क्या मिल गया, ऐड करोगे तो सिक्सटीन एट जाइए, बन गया आपके पास c is equal to eight six जा फोर्टी एट, तो यहां पर एट आया, कैरी आया आपके पास फोर, एट वन जा एट और प्लस फोर ट्वेल्व, ये आपके पास minus one twenty eight plus one upon में आपका एट आया और माइनस में, तो इस तरह से c की वैल्यू हमारे पास माइनस का वन ट्वेंटी नाइन अपॉन में एट मिलेगा। क्या मिलेगा, माइनस का वन ट्वेंटी नाइन अपॉन में एट। तो अगर आप यहां पर देखो तो क्या मिल गया, एक्स सी की वैल्यू यहां पर रख दोगे तो एफ एक्स जो हमारे पास बना वो ये बन गया x to the power four plus में one upon x to the power three minus में वन ट्वेंटी नाइन अपॉन में एट। ये आपके पास बच्चों फंक्शन एफ एक्स हमको निकल करके आ गया। क्लियर है, ये हमको यहां से फंक्शन एफ एक्स हमको निकल करके आ गया। क्लियर है, देख लो एक बार ऑप्शन में देखते हैं, तो बन गया x to the power four प्लस में one upon x cube minus में one twenty nine upon eight. तो ऑप्शन नंबर ए बच्चों इस क्वेश्चन का राइट आंसर था। क्लियर है, ऑप्शन नंबर ए। तो जैसे मैंने आपको बोला ना कि एक तरीके से देखा जाए तो ये डेफिनेट इंटीग्रेशन हुआ है ना। जो डेफिनेट इंटीग्रेशन मैं आपको एक्सप्लेन करना चाह रहा था वो यही था कि जब तक कोई कंडीशन नहीं है तब तक तो हमें फैमिली ऑफ कर्व मिलेगा, लेकिन अगर एक इनिशियल कंडीशन ऐड हो गई कि x इक्वल टू दिस पर y की वैल्यू ये है, तो उसके रिस्पेक्ट में आपको एक यूनिक फंक्शन मिलेगा जो कि आपको यहां पर निकल के आया x to the power four plus one upon x cube minus में वन ट्वेंटी नाइन अपॉन में एट। ये एक यूनिक फंक्शन आपको यहां पर निकल करके आ गया। क्लियर है, सिंपल। तो इस तरीके से बच्चों हम यहां पर आपका Properties of Integration अप्लाई करते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब है बच्चों Methods of Integration पर। चलिए, तो यहां तक की कहानी बेसिक इंटीग्रेशन, उसके फॉर्मूला जो अभी तक हुए वो अब पूरे चैप्टर में आपको यूज में आने वाले हैं। तो कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अभी डिस्कस हो चुके हैं। अब बात करते हैं Methods of Integration पर। बच्चों Methods of Integration के मतलब कि इंटीग्रेशन के तीन मेथड्स है जो हम यहां पर यूज करते हैं। सबसे पहले इंटीग्रेशन बाय सब्स्टिट्यूशन, दूसरा integration using partial fraction and third integration by parts. ठीक है, ये तीन मेथड बच्चों जो यहां पर हमें यूज करने वाले हैं। तो सबसे पहले अप्लाई करते हैं यहां पर आपका इंटीग्रेशन बाय सब्स्टिट्यूशन, क्योंकि ये एक ऐसा मेथड है जो कि मोस्ट ऑफ द क्वेश्चंस में आपको अप्लाई हो रहा होता है। कहीं पर पार्शियल फ्रैक्शन भी है तो वहां पर भी इंटीग्रेट करने के टाइम पर आपका सब्स्टिट्यूशन अप्लाई हो रहा है, यानी कि ये बेस है पूरे इंटीग्रेशन का। अब आगे पर जो क्वेश्चंस आएंगे एग्जाम में, जो क्वेश्चन मिलेगा ना उसमें देखना कि ये आपके लिए बेस की तरह काम करेगा। सब्स्टिट्यूशन तो हर जगह पर अप्लाई होने वाला है। ठीक है, अब इस तरीके से सब्स्टिट्यूशन अप्लाई करेंगे। पहले कुछ बेसिक देख लेते हैं, एक सिंपल सी एग्जाम्पल से समझते हैं। फॉर एग्जाम्पल बच्चों, आपको मान लो integration of sine a x into में डीएक्स लिखा हुआ है, आपको क्या फाइंड करना है बच्चों? Integration of sine a x into में डीएक्स। कैसे सब्स्टिट्यूशन अप्लाई होता है एक नजर इस पर हम मार लेते हैं। तो बच्चों यहां पर आपको क्या दिख रहा है? नॉर्मल हमें फॉर्मूला तो मालूम है कि sine of x into dx होता हमारे पास, तो लिखते हैं माइनस में कॉस एक्स प्लस में आपका सी। ठीक है, बट यहां पर तो साइन ए एक्स है, तो देखना सब्स्टिट्यूशन क्या बोल रहा है, ये जो ए एक्स है अगर आप इसको टी कंसीडर कर लेते हो, क्या कंसीडर कर लेते हो? टी। अब अगर आप दोनों साइड को एक्स के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करोगे, ठीक है, दोनों साइड को एक्स के रिस्पेक्ट में अगर डिफरेंशिएट करोगे तो a x यानी कि d by d x of a x बराबर में dt अपॉन डी एक्स हो गया, और इसका डेरिवेटिव आएगा आपके पास किसके बराबर, a, तो a इंटू में dt अपॉन में आपका dx हो गया, ठीक है। तो अगर आप यहां से देखो तो हम लिख सकते हैं कि जो dx होगा वो dt अपॉन में a के बराबर होगा। dx क्या होगा बच्चा, dt अपॉन में a के बराबर। अब dx को अगर आप dt अपॉन a से रिप्लेस करोगे तो ये क्या बन गया, देखिएगा साइन पूरा ax को हम लिखेंगे यहां पर कितना बच्चों, t, और dx को लिखेंगे हम यहां पर dt अपॉन में a, तो a तो कांस्टेंट है तो वन अपॉन a बाहर आ गया, ये बन गया आपके पास sin t इंटू में dt, है ना, sin t इंटू में dt। प्रॉपर्टीज याद रखिएगा कि integration of f of x into dx बराबर होगा integration of f of y dy के, यानी कि वेरिएबल चेंज कर देने से इंटीग्रेशन में कोई फर्क नहीं आता अगर वो फंक्शन सेम है। तो कुल मिलाकर के यहां पर sin t का इंटीग्रेशन बन गया क्या, cos t। तो ये बेसिकली हमारे पास क्या निकल करके आ गया, देखना यहां पर अगर आप देखो तो ये आ गया आपके पास सॉरी माइनस में माइनस में cos t अपॉन में आपका a, t की वैल्यू पुट कर दोगे तो ये बन जाएगा आपके पास माइनस में cos ax अपॉन में आपको a प्लस में c, प्लस में c भी ऐड कर देंगे। तो ये जो अप्लाई हुआ बच्चों ये है आपका सब्स्टिट्यूशन मेथड, ठीक है, ये बिल्कुल बेस फंक्शन के लिए, ठीक है। Sin of x dx equal to minus में cos ax अपॉन में a प्लस में c के बराबर, ठीक है बच्चों। इसी तरीके से अगर आपसे पूछा जाए कि sec square ax into dx, तो आप क्या बोलोगे, tan ax अपॉन में a प्लस में c, ठीक है। तो यही चीज आपका सब्स्टिट्यूशन मेथड आपका हर जगह पर अप्लाई होने है। चलो तो कुछ क्वेश्चन देखते हैं बच्चों। Integrate the function two x upon में वन प्लस एक्स स्क्वायर, ठीक है, इसको हमें इंटीग्रेट करना है। पहले वाले को इंटीग्रेट करते हैं बच्चों dx, ठीक है, टू एक्स अपॉन में वन प्लस एक्स स्क्वायर। अगर आप यहां पर सपोज करो कि वन प्लस एक्स स्क्वायर अगर आपका t के बराबर है, तो x के रिस्पेक्ट में दोनों साइड पर अगर आप डिफरेंशिएशन करोगे तो आएगा टू एक्स, क्योंकि वन का डेरिवेटिव जीरो, तो टू एक्स इक्वल टू आपके पास dt अपॉन dx। क्या कर दिया, दोनों साइड का x के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट कर दिया, तो two x equal to dt upon dx। तो यहां पर अगर आप देखो, ठीक है, वन प्लस एक्स स्क्वायर, ठीक है जी, ये t हो गया। तो यहां पर अगर आप देखो तो क्या बन गया हमारे पास, टू एक्स इंटू में dx, देखिएगा टू एक्स इंटू में dx बराबर आपका बन गया dt, ये आपको निकल करके आ गया, ठीक है। क्या आ गया बच्चों, टू एक्स इंटू में dx आपका dt के बराबर। अब टू एक्स इंटू dx को अगर आप लिख सकते हो यहां पर dt, तो ये बन गया dt और अपॉन में वन प्लस एक्स स्क्वायर यहां पर आपका t है, तो dt अपॉन t बच्चों क्या बनेगा आपके पास, log mod t के बराबर और प्लस में आपका c, log mod t plus में आपका c के बराबर आ गया। अब t की वैल्यू अगर आप यहां पर पुट कर दोगे तो ये बन जाएगा log वन प्लस में x स्क्वायर एंड प्लस में आपका c। तो ये हमको बच्चों इंटीग्रेशन मिल गया टू एक्स अपॉन में one plus x square dx का। क्लियर है? बहुत बेसिक है। यहां पर क्या कंसीडर करोगे, यहां पर आप लेट करोगे, let log x equal to आप t ले लो, तो अपने आप log x का differentiation one upon x equal to dt upon dx, तो वन अपॉन x into में dx। ध्यान समझिएगा, एक और समझ लो ताकि और क्लियर हो जाए। अगर मैंने यहां पर log x equal to t ले लिया, ठीक है, ले लो यहां पर log x equal to अगर t ले ले तो वन अपॉन x डिफरेंशिएट करें x के रिस्पेक्ट में, तो one upon x equal to dt upon में dx, तो यहां पर dx upon में x मिलकर के बन गया आपका dt। ठीक है बच्चों, अब इसको जाकर के यहां पर अप्लाई कर देंगे तो ये क्या बन जाएगा बच्चों, इंटीग्रेशन log x की वैल्यू आपके पास क्या बन गई t, तो ये बन गया t स्क्वायर और dx अपॉन में x आपके पास बन गया यहां पर dt, तो ये बना t स्क्वायर इंटू में dt, और इसको अगर हम इंटीग्रेट करेंगे तो बनेगा t to the power three upon में थ्री प्लस में आपका c। क्या बन जाएगा t to the power three upon में थ्री प्लस में आपका c, ये आपको निकल करके आ गया। ठीक है, integration of t to the power two into d t, t cube upon t plus c. अब t की वैल्यू आप यहां पर पुट कर सकते हो, तो ये आपके पास बन जाएगा सिंपल <clears throat> log x है ना, तो ये बन जाएगा आपके पास log x to the power three upon में थ्री प्लस में c, ये आपका आंसर आ गया। ठीक है बच्चों, सेकंड वाले का आंसर क्या आ गया, log x का होल क्यूब अपॉन में थ्री प्लस में c, ये आपके पास इसका इंटीग्रेशन निकल करके आ गया। क्लियर है बच्चों? बस ऐसे क्वेश्चंस को आप प्रैक्टिस करते चलो धीरे धीरे धीरे, जब ये बेसिक इंटीग्रेशन आपके आ जाते हैं तो फिर डेफिनेट इंटीग्रेशन, फिर बाकी पार्शियल फ्रैक्शन, सारी चीजें हम यहां पर कवर कर लेंगे। ठीक है, नेक्स्ट वन अपॉन x plus में x log x, इसको कैसे करेंगे, यहां पर क्या लेट करोगे आप बताओ जल्दी से। वन अपॉन में x log x, चलो वन अपॉन में x प्लस में x log x dx, इसको कैसे इंटीग्रेट करेंगे जल्दी से बताइए। कमेंट बॉक्स ओपन है, कमेंट बॉक्स में अपना जो भी क्वेरीज है, जो भी प्रॉब्लम है क्लियरली लिख करके भेजो। ठीक है बच्चों, वन अपॉन में x प्लस में x log x into dx किसके बराबर होगा, सिंपल सा, यहां पर हमने क्या कर लिया, इंटीग्रेशन वन अपॉन में x कॉमन ले लो, तो ये बन जाएगा आपके पास वन प्लस में आपका log x और इंटू में dx। अब यहां पर आप लेट कर लो कि वन प्लस log x जो आपके पास है ये आपका t के बराबर है, वन प्लस log x आपका t के बराबर है, तो वन अपॉन x डिफ्रेंशिएट करो x के रिस्पेक्ट में, तो one upon x equal to d t by d x, तो ये बन गया वन अपॉन x इंटू में dx इक्वल टू बन गया आपके पास क्या बच्चा, dt बन गया। क्लियर है?
इसको अप्लाई कर दो यहां पर, तो ये आपके पास बन गया integration one upon x d x equal to d t, यहां पर एज it is रहा, वन प्लस लॉग एक्स हमारे पास टी बन गया, तो ये बन गया आपके पास लॉग मॉड टी प्लस में सी। टी की वैल्यू आपको पुट करना है तो लॉग पहले से है और टी की वैल्यू पुट करोगे तो ये बन जाएगा वन प्लस में लॉग एक्स, ठीक है बच्चों, एंड प्लस में आपके पास सी। ये हमारे पास इंटीग्रेशन आ गया, आंसर आ गया। क्लियर है? सिंपल है एकदम। ओके चलो, बेसिक फॉर्मूले लर्न है तो आप इजीली इंटीग्रेशन यहां पर कर सकते हो। कोई डाउट हो तो पूछ सकते हो, ठीक है। कोई भी डाउट है तो क्लियर होकर के पूछो, कहीं घबराने की बात नहीं है, ठीक है। कमेंट बॉक्स में लिख करके बताना, अगले लेक्चर में उन चीजों को हम आपका टैकल कर लेंगे। चलिए क्लियर है, आगे बढ़ते हैं बच्चों, नेक्स्ट उस पर आते हैं। Integrate the function sine x into में साइन कॉस एक्स, ठीक है बच्चों, इसको इंटीग्रेट करना है। चलो फटाफट से सबसे पहले आपको इसको इंटीग्रेट करना है, तो इंटीग्रेशन ये बन गया आपका dx, ठीक है। अब देखना साइन एक्स इंटू में साइन कॉस एक्स, आपको कॉस एक्स यहां पर मतलब कि जो कंपोजिशन ऑफ फंक्शन यहां पर आपको नजर आ रहा है, तो हमने क्या कर लिया, लेट सपोज कॉस एक्स को अपना क्या ले लिया बच्चों, टी ले लिया। अब वेरिएबल टी मैं ले रहा हूं, आप चाहो तो यू ले लो, वी ले लो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, कोई भी वेरिएबल आप ले सकते हैं। कॉस एक्स का डिफरेंशिएशन बनता है माइनस में sine x equal to d t upon में आपका dx। तो बच्चों यहां से साइन एक्स इंटू में dx की बात करें तो माइनस में dt के बराबर, माइनस में dt के बराबर, ये चीज हमको यहां पर निकल के आ गई, माइनस में dt के बराबर। अब देखना तो बेसिकली बच्चों यहां पर क्या बना, साइन एक्स इंटू में साइन कॉस एक्स, तो sine x into dx, sine x into में dx क्या बनेगा, माइनस dt। तो ये माइनस के साइन को बाहर लगा दो, dt आपने लिख दिया, साइन ये वाला अलग से है और cos x की वैल्यू t ली है, तो बन गया आपके पास क्या, इंटीग्रेशन माइनस में साइन t इंटू में dt। अब साइन t का इंटीग्रेशन क्या होता है आपके पास, माइनस में cos t ये होता है बच्चों, और माइनस एक पहले से लगा है और प्लस में यहां पर c हो गया। तो अब आप यहां पर अप्लाई करोगे तो क्या बन जाएगा, ध्यान से देखिएगा, यहां पर आप अप्लाई करो तो ये बन जाएगा आपके पास कॉस, सॉरी कॉट नहीं कॉस होगा। तो यहां पर बच्चों क्या बन गया, ये बन गया कॉस टी, और टी की वैल्यू आपके पास कितनी है, कॉस एक्स, तो ये बन गया कॉस ऑफ कॉस एक्स। क्या बन गया बच्चों, कॉस ऑफ कॉस एक्स, ठीक है, और प्लस में आपके पास सी, ये इसका आंसर हो गया, ठीक है। पहले वाले का आंसर क्या बना बच्चों, मतलब कि फोर्थ नंबर का कॉस ऑफ कॉस एक्स, ये भी कंपोजिशन ऑफ फंक्शन मिला कि साइन एक्स इंटू में sine of cos x dx equal to cos of cos x plus में सी, ये आपके पास आ गया इसका इंटीग्रेशन। क्लियर है, कोई डाउट?
अगले क्वेश्चन पर sine a x plus b into में cos a x plus b, ठीक है, इसको हमें इंटीग्रेट करना है विद रिस्पेक्ट टू एक्स, मतलब कि dx, ये हो गया। चलिए जी अब देखते हैं यहां पर क्या करेंगे। बहुत ही सिंपल है, आराम से करते चलो, धीरे धीरे सब बनता जाएगा। Sine a x plus b into में cos a x plus b into में dx आपके पास यहां पर दे रखा गया है। क्या वेरिएबल लो, इसमें तो आप किसी को भी ले सकते हो अगर सोचो तो, इसमें आप चाहो तो किसी को भी सपोज कर सकते हो। अगर मैं यहां पर सपोज करो sine a x plus b को, sine a x plus b को अगर सपोज करो मैं t लेट करता हूं, sine a x plus b को t लेट करता हूं, तो बहुत सिंपल तरीके से अगर आप इसको डिफ्रेंशिएट करोगे तो बनेगा cos a x plus में b, क्या बनेगा cos a x plus में b इंटू में d by d x of a x plus में b, और ये आपके पास आएगा dt by d x। यहां पर भी आपका अप्लाई हो गया चेन रूल, ठीक है। Now a x plus b का डिफरेंशिएशन a आएगा तो बन गया a इंटू में cos a x plus में b, और यहां पर equal to dt by d x। चाहो तो आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो, यहां पर इंटू में dx equal to dt। चलो ऐसे बन गया। तो cos ax plus b into d x बराबर a को डिवाइड में ले जाना तो dt by a बन जाएगा। तो यहां पर ये क्या बन गया, integration cos ax plus b, है ना। आप चाहो तो इसको भी डिनोमिनेटर में ले जाओ इसके, तो बेटर आ जाएगा। A को इधर से हटा दो, dt अपॉन में a लिख दो, चलो अब बेटर है, ठीक है। तो ये cos ax plus b into d x बराबर dt by a, तो ये बन गया आपके पास sin ax plus b को हमें t लेना है, तो ये आपके पास बन गया t इंटू में dt अपॉन में आपके पास क्या है, a है। तो ये बन गया वन अपॉन ए, t का बन गया t स्क्वायर अपॉन में आपका टू प्लस में आपका c। तो यहां पर अगर सिंप्लीफाई करोगे तो क्या आएगा, t स्क्वायर अपॉन में टू ए प्लस में c आ गया, और t की वैल्यू अगर आप पुट कर दो तो मतलब कि sine square a x plus b, sine square a x plus b upon में two times of a plus में c, ये आपके पास इंटीग्रेशन निकल करके आ गया। क्या आ गया बच्चों, sine square a x plus b upon में टू ए और प्लस में सी। कांस्टेंट ऐड करना बिल्कुल भी नहीं हमें स्किप करना, ये हमें अच्छे से याद होना चाहिए। अच्छे से नोट कर लो जिसको भी नोट करना है, क्लियर है, नोट कर लो सारे बच्चे। हो गया बच्चों, आगे समझ में? चलिए बहुत सिंपल है, बस थोड़ा सा ध्यान से करना है इसको। देख लो, sine x plus b equal to t, cos difference differentiate किया x के रिस्पेक्ट में तो cos x plus b, x plus b का दोबारा डिफरेंस चेन रूल अप्लाई हुआ, dt upon dx, यहां से आपको मिल गया क्या, a मिल गया। तो ये मिल गया आपके पास cos x plus b into में dx equal to dt by a निकल के आ गए, डायरेक्ट स्टेप पर आ गए। और फिर इसकी वैल्यू को यहां पर रख दो तो t इंटू में dt by ए, तो ये बन गया आपके पास one upon a t square upon two plus में सी, टी की वैल्यू पुट कर दो तो ये आपके पास निकल करके आ गया। क्लियर है? चलिए ये कंप्लीट होता है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। Integrate the following. Integration है आपके पास square root a x plus b, ठीक है बच्चों, किसको इंटीग्रेट करना है? Square root of a x plus b. चलिए इसको अगर हम इंटीग्रेट करें विद रिस्पेक्ट टू एक्स तो क्या बनेगा? सबसे पहले यहां पर हमने ए एक्स प्लस बी को सपोज करो टी लेट कर लिया, ठीक है। चलो तो अगर मैं डिफ्रेंशिएट करूंगा विद रिस्पेक्ट टू एक्स तो आएगा ए, यानी कि ए एक्स प्लस बी, ये हो गया आपके पास d by d x equal to आपके पास dt upon में आपका dx, ठीक है। तो d by d x a x plus b इसकी वैल्यू आ गई आपके पास कितनी, a के बराबर। तो एक तरीके से अगर हम यहां पर देखें तो ये बन जाएगा a into में dx इक्वल टू आपके पास आएगा dt के, तो dx की वैल्यू हम यहां पर क्या लिख सकते हैं, dt upon a के बराबर। किसके बराबर बच्चों? dt upon a के। बस, तो dt upon a अगर आप यहां पर dx के प्लेस पर लिख रहे हो तो ये आपके पास बन गया इंटीग्रेशन, ठीक है। Ax plus b की वैल्यू क्या हो गई, t, तो बन गया स्क्वायर रूट ऑफ t, ठीक है। और dx के प्लेस पर आप लिख रहे हो dt upon में आपका a, तो ये बना आपके पास यहां पर क्या, ध्यान समझिएगा, one upon a square root of t है, तो t की पावर वन बाई टू प्लस में वन अपॉन में वन बाई टू प्लस में वन यहां पर आया एंड प्लस में c आपके पास निकल करके आ गया। तो इसको सिंप्लीफाई करोगे बच्चों तो ये आपके पास निकल के आया थ्री बाई टू, ठीक है। तो ये बन जाएगा आपके पास टू बाई थ्री, तो टू अपॉन में आपका थ्री ए और ये बना t की पावर थ्री बाई टू और प्लस में c। t की वैल्यू अगर आप यहां पर जाकर के पुट कर देते हो तो बेसिकली आपके पास निकल के आता है कितना, I think इसको ऊपर लिख देता हूं ताकि बेटर समझ में आए। चलो इसको मैं ऊपर लिख देता हूं, रुक जाओ रुक जाओ, इसको ऊपर ही लिख देते हैं, ठीक है, इतना हमें परेशान होने की जरूरत ही नहीं, पेज अपने पास बहुत है, आ जाओ, ठीक है। तो ये बन गया आपके पास इतना। अब यहां पर अगर आप जाकर के पुट कर दोगे तो बन जाएगा integration square root of t dx के प्लेस पर dt अपॉन में a, तो इसको वन बाई ए बाहर लिख लो, ठीक है। तो ये बन गया आपके पास वन अपॉन ए टी की power one by two plus one upon में वन बाई टू प्लस वन, ठीक है, और प्लस में आपके पास सी। तो ये बन गया वन अपॉन ए टी की पावर आपके पास थ्री बाई टू अपॉन में यहां पर थ्री बाई टू आ गया प्लस में सी, तो ये बन जाएगा आपके पास टू अपॉन में थ्री ए, टी की वैल्यू पुट कर दो तो बन जाएगा ए एक्स प्लस में बी की पावर आपके पास थ्री बाई टू एंड प्लस में आपके पास सी। ये आपके पास इसका इंटीग्रेशन निकल करके आ गया। क्लियर है? इसका इंटीग्रेशन आपके पास ये निकल करके आ गया टू अपॉन में three a a x plus b के होल पावर आपके पास थ्री बाई टू और प्लस में सी बन गया। Okay, is that clear और नॉट क्लियर है?
चलिए इसी तरीके से बच्चों इसको सॉल्व करोगे, सिमिलरली बच्चों आप इसको भी सॉल्व करोगे तो सेवन एंड एट आपका इसी तरीके से सॉल्व हो जाएंगे। कोई डाउट हो तो पूछ लो, नहीं तो आगे बढ़ जाएंगे, ठीक है। क्लियर है, कोई डाउट तो नहीं है, बहुत सिंपल है, है ना। तो इंटीग्रेशन बस अप्लाई करते चलो। अच्छा एट्थ नंबर वाला कहो तो बता देता हूं, एट्थ, एट्थ नंबर वाला देख लो चाहो तो। यहां पर है आपके पास इंटीग्रेशन x इंटू में स्क्वायर रूट वन प्लस में two x square, okay, one plus में टू एक्स स्क्वायर इंटू में dx। देखना, लेट सपोज किया कि one plus two x square equal to t है, x के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करो तो ये बनेगा आपके पास जीरो और ये बन जाएगा आपके पास four times x equal to d t by d x, ठीक है। तो यहां से बना फोर एक्स इंटू में डी एक्स इक्वल टू आपके पास d t, four x into में डी एक्स इक्वल टू क्या बन गया आपके पास dt। तो या फिर और ऐसे भी लिख सकते हो कि x इंटू में dx बराबर dt बाई में फोर लिख लो, ऐसे भी लिख सकते हो। तो अब ये वैल्यूज अगर आप यहां पर पुट करोगे तो क्या मिलेगा, इंटीग्रेशन x dx बराबर बन गया वन बाई फोर और यहां पर आ गया आपके पास dt और square root one plus two x square, तो ये हमारे पास t है तो स्क्वायर रूट ऑफ t, बहुत सिंपल। तो ये बन गया वन बाई फोर और t की पावर थ्री बाई टू और ये आपके पास आ गया टू बाई थ्री प्लस में आपका c। तो यहां से बना टू से टू कैंसिल, तो बन गया वन बाई सिक्स। टी की वैल्यू अगर आप देखो तो ये हमारे पास है वन प्लस में two x square whole power आपके पास थ्री बाई टू प्लस में सी, ये आपके पास आंसर निकल करके आ गया। ठीक है बच्चों, ये क्या निकल के आ गया आपके पास, इंटीग्रेशन आ गया इसका वन बाई फोर और ये इसको सिंप्लीफाई करके टू से फोर कैंसिल तो टू टाइम्स में आया तो वन बाई सिक्स, टी की वैल्यू पुट कर दी one plus two x square whole power three by two plus में सी। इस तरीके से बच्चों ये क्वेश्चन आपका कंप्लीट होता है। क्लियर है, बहुत बेसिक क्वेश्चन है ये आपके। चलिए अभी हम धीरे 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 लेवल में इंक्रीज करते जाएंगे। पहला लेक्चर है तो पहले आप फील कर लो कि भाई कैसे करना है हमको, ठीक है। चलिए जी आ जाइए आगे पर बच्चों आते हैं। अब देखो Integrate the function four x plus two और ये आपके पास है एक्स स्क्वायर प्लस में एक्स प्लस में वन, ठीक है। दूसरा टेंथ नंबर पे one upon x minus square root of x या एक्स अपॉन में square root x plus four where x is greater than zero, ये आपके पास फंक्शन है। चलिए जी सॉल्व करते हैं। बताओ भाई क्या करेंगे यहां पर, लगाओ दिमाग। सबसे पहले नाइन्थ नंबर वाले पर अगर आप देखो ध्यान से तो इधर पर हमें कुछ नजर आ रहा है, क्या नजर आ रहा है? चलो नाइन्थ नंबर वाले को करते हैं। तो यहां पर अगर आप देखो तो integration of four x plus में आपका टू और स्क्वायर रूट है आपके पास एक्स स्क्वायर प्लस में एक्स प्लस में वन इंटू में आपका डीएक्स है, ठीक है।
यहां से एक छोटा सा काम कर लो कि अगर टू कॉमन ले लो तो दिखने लग जाएगा। इधर से अगर टू कॉमन लोगे तो ये बन जाएगा टू इंटू में इंटीग्रेशन के अंदर टू एक्स प्लस में वन, ठीक है, और ये स्क्वायर रूट के अंदर एक्स स्क्वायर प्लस में एक्स प्लस में वन डी एक्स। अब देखिएगा यहां पर अगर मैंने लेट किया, लेट एक्स स्क्वायर प्लस में एक्स प्लस में वन इक्वल टू टी, तो एक्स के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करने पर two x plus one is equal to आएगा आपके पास dt अपॉन में dx। ठीक है बच्चों, ये क्या आ गया आपके पास dt अपॉन में dx, two x plus one equal to dt upon में dx। आ जाइए तो नेक्स्ट स्टेप पर क्या होगा, two x plus one into में जो dx है वो आपके पास dt के बराबर हो जाएगा। किसके बराबर हो जाएगा बच्चा, dt के बराबर। तो ये इंटीग्रेशन आपके पास बन गया, ध्यान से समझिएगा, two x plus one into में dx आपके पास dt, तो ये बन गया आपके पास dt और ये स्क्वायर रूट, तो square root of t, square root of t और ये हमारे पास क्या बन गया आपके पास dt। चलो और कुछ बचा यहां पर, कोई ऐसी चीज जो मिस कर रही हो, कुछ मिस नहीं हो रहा ना, चलिए ठीक है। तो यहां पर वैल्यूज को पुट किया, two x plus one into d x equal to d t और ये आपके पास स्क्वायर रूट टी। चलो सॉल्व कर लो अब यहां पर, तो ये बन जाएगा आपके पास टू बाई थ्री टी की पावर आपके पास थ्री बाई टू प्लस में सी, इसका इंटीग्रेशन अभी चार बार सॉल्व कर चुके हैं, अब तो याद ही हो गया होगा। Now two by three t की वैल्यू अगर आप यहां पर पुट कर दो, जो कि आपके पास है x square plus x plus में one, x square plus x plus में वन होल पावर आपके पास थ्री बाई टू और प्लस में सी, ये आपके पास आ गया। क्लियर है? चलिए, कई लोग इंटीग्रेशन को थोड़ा सा टफ समझते हैं, है ना। अगर देखा जाए तो कई जगहों पर इंटीग्रेशन थोड़ा सा मुश्किल बन भी जाता है, ठीक है, है ना। लेकिन अगर आप सिंपल सी मैं बात करूं कि कुछ हाँ कुछ एक इंटीग्रेशन को छोड़ दिया जाए तो बाकी इंटीग्रेशन बहुत सिंपल है और आपको हमें उन पर इतना परेशान नहीं होना जो कुछ में बहुत ज्यादा सब्स्टिट्यूशन का यूज करना है या बहुत कॉम्प्लिकेशन है, बाकी सारी चीजें आपके लिए आसानी रहती है। चलिए ये कंप्लीट हो गया बच्चों। इसी तरीके से बच्चों आप टेंथ नंबर वाले को, ठीक है, और इलेवेंथ नंबर वाले को सॉल्व कर सकते हो। क्लियर है? अच्छा, टेंथ नंबर वाले को हम कैसे करेंगे, कोई आइडिया आ रहा है? टेंथ नंबर वाले को हम कैसे करेंगे, सोचो। यहां पर टेंथ नंबर पर आपके पास है इंटीग्रेशन वन अपॉन एक्स माइनस में स्क्वायर रूट ऑफ एक्स, कैसे सॉल्व करोगे? इनटू में आपके पास dx है, दिमाग लगाओ, बेसिक है वन अपॉन एक्स माइनस में square root of x into में dx लिखा हुआ है। बताइए, सोचो, दिमाग लगाओ, क्या करोगे? रेशनलाइज करोगे? रेशनलाइज आई थिंक नीड नहीं है। देखो ध्यान समझते हैं, अगर मैं देखूं तो मैं इसको ब्रेक कर सकता हूं, वन अपॉन एक्स को लिख सकते हैं स्क्वायर रूट एक्स का होल स्क्वायर माइनस में square root of x into में डीएक्स, ऐसे लिख सकते हो। अब स्क्वायर रूट एक्स को अगर यहां से कॉमन ले लो तो वन अपॉन में स्क्वायर रूट ऑफ एक्स आ गया यहां पर, ठीक है, वन अपॉन में स्क्वायर रूट ऑफ एक्स, तो ये बन जाएगा आपके पास square root x, square root x minus one into में आपके पास डीएक्स बन जाएगा, है ना। स्क्वायर रूट एक्स को कॉमन ले लो तो स्क्वायर रूट एक्स इंटू में square root x minus one, ठीक है। अब देखो, अगर अब हमने सपोज कर लिया कि square root x minus one बराबर अगर टी है, तो स्क्वायर रूट एक्स का एक्स के रिस्पेक्ट डिफरेंशिएट करोगे तो आएगा वन अपॉन में two times square root of x equal to d t upon में आपको डी एक्स। तो ये बन गया बच्चों वन अपॉन में square root of x into में डी एक्स इक्वल टू आपके पास टू टाइम्स में आपका डी टी। ये चीज यहां से हमको निकल के आ गई। अब इसको यहां पर अगर हम अप्लाई करते हैं, ध्यान समझिएगा, ये निकल के आया। अब अगर इसको मैं यहां पर रख दूं तो one upon square root of x into d x equal to two d t, तो टू बाहर लिख लो, ये बन गया आपके पास डी टी और square root x minus one आपके पास टी है, तो ये बन गया वन अपॉन में टी इंटू में d t. This will be equal to two log mod of t plus में आपके पास सी, तो ये बन गया टू लॉग टी की वैल्यू अगर आप यहां पर पुट करोगे तो कितना आएगा, square root x minus one, square root x minus one plus में सी, ये आपका आंसर हो गया। क्लियर है, ये आपका यहां पर आंसर निकल करके आ गया। बिल्कुल सिंपली अप्लाई करो, एकदम लाइट होकर के, है ना, ज्यादा परेशान होकर के सॉल्व करोगे तो फंस जाओगे। एकदम आराम से सोचो, बेसिक चीजों को ध्यान सोचो कि क्या कर सकते हैं यहां पर, उसके पॉइंट ऑफ व्यू से करो तो बहुत इजीली कर पाओगे, ठीक है। चलिए, कॉन्फिडेंस लूज नहीं होने देना बेटा, कॉन्फिडेंस लूज करने की बात ही नहीं है, बस इतने में हो जाएगा, बस तुम करते चलो साथ के साथ, ठीक है। चलो हो गया क्लियर। अब इलेवेंथ नंबर वाला है, एक्स अपॉन में स्क्वायर रूट एक्स प्लस में फोर, स्क्वायर रूट एक्स प्लस में फोर है, इसको कैसे करेंगे, स्क्वायर रूट एक्स के फॉर्म पर ब्रेक कर लो इसको अगर चाहो तो, ठीक है। इलेवेंथ वाले पर अगर हम देखें तो इलेवेंथ नंबर वाला कैसे बनेगा, चलो ये बन जाएगा आपके पास इंटीग्रेशन एक्स अपॉन में स्क्वायर रूट एक्स प्लस में फोर और इनटू में आपके पास डीएक्स है, ठीक है बच्चों। चलिए ओके, तो इधर से अगर आप सिंपल सोचो तो ऐसा कुछ कर सकते हैं कि ये लिख सकते हैं स्क्वायर रूट एक्स का होल स्क्वायर, ठीक है, अपॉन में अगर मैं यहां से x कॉमन लेता हूं तो ये आएगा स्क्वायर रूट ऑफ x। यहां पर अगर मैं क्या करता हूं आपका, अगर मैं x कॉमन ले लेता हूं तो यहां पर स्क्वायर रूट ऑफ x आ गया और ब्रैकेट के अंदर कितना आ जाएगा, वन प्लस में फोर अपॉन एक्स आ जाएगा।
चलो उसकी नीड नहीं पड़ेगी, उससे कोई फायदा नहीं है, वो कॉम्प्लिकेटेड ही बनाएगी, ठीक है। चलिए तो इसको एक बार ट्राई करना, ठीक है, इसको एक बार आप खुद ट्राई करना, ओके, ठीक है। अभी उसको अप्लाई मत करना, आप खुद और सोचो, यहाँ पर कुछ और सोचो कि क्या कर सकते हैं, सोचो, दिमाग लगाओ। यहाँ पर वन अपॉन मतलब कि x upon square root x plus four x greater than zero लगाइए, नहीं तो फिर मैं बताऊंगा। चलो अभी खुद थोड़ा सा दिमाग लगाओ यहाँ पर। चलो क्लियर है, आगे बढ़ते हैं बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। हाँ जी, Integrate the Function, यहां पर है x to the power three minus one into में x वन बाई थ्री और x to the power five, ठीक है। अब ये भी कुछ क्वेश्चन है, ये बिल्कुल बेसिक है, सब्स्टिट्यूशन पर बेस्ड है। यहां पर भी अगर आप देखो तो one upon x log x to whole power m लिखा हुआ है, जहां पर x ग्रेटर देन जीरो और m आपका नॉट इक्वल टू वन है, ठीक है। तो सेम चीज आप यहां पर भी वही अप्लाई कर सकते हो, log x इक्वल टू आप t लोगे तो one upon x d x equal to तो वन अपॉन टी की पावर m बनेगा, ठीक है। तो सेम चीज बच्चों हम यहां पर भी आपका अप्लाई कर सकते हैं, क्लियर है। चलो ठीक है, इनको सॉल्व करना। अब बच्चों आते हैं हम यहां पर इस फंक्शन पर, Integrate the Function. फंक्शन क्या लिखा है, टू कॉस एक्स माइनस में थ्री साइन एक्स अपॉन में सिक्स कॉस एक्स प्लस में आपका फोर साइन एक्स, ठीक है बच्चों। क्या लिखा है, इसको हमें x के रिस्पेक्ट में बच्चों इसको हमें इंटीग्रेट करना है। बहुत ही सिंपल है, integration with respect to x। अगर आप न्यूमरेटर डिनोमिनेटर को देखो तो कुछ यहां पर एडिशनल हमें ऐड करने की रिक्वायरमेंट नहीं है। यहां पर अगर आप देखो तो डिनोमिनेटर में टू कॉमन दिख रहा है आपके पास, ठीक है। तो यहां से अगर आप ऑब्जर्व करो तो ये बना two times cos x minus में थ्री टाइम्स आपका साइन एक्स अपॉन में, इसको देखना, अगर यहां से आप वन बाई टू कॉमन ले लेते हो तो ये आपके पास आएगा थ्री टाइम्स कॉस एक्स, ठीक है, और प्लस में आपके पास टू टाइम्स यहां पर आपके पास क्या बच्चा साइन एक्स है, प्लस में टू टाइम्स आपके पास साइन एक्स है और इनटू में आपके पास dx है। अब देखो यहां पर हमने सपोज कर लिया let three times cos x plus में टू टाइम्स साइन एक्स आपके पास मान लो t के बराबर है। किसके बराबर है बच्चों, t के बराबर। तो अगर हम इसको x के रिस्पेक्ट में, ठीक है, अगर हम इसको x के रिस्पेक्ट में अगर हम इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो क्या बनेगा, तो ये आपके पास x के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करने पर बनेगा आपके पास थ्री माइनस थ्री साइन x बन गया बच्चों, और ये बन जाएगा आपके पास प्लस में टू कॉस एक्स, ठीक है, प्लस में two cos x, okay, equal to आपके पास dt अपॉन में dx बन गया। नाउ तो यहां पर अगर आप ध्यान से देखो तो ये बन गया आपके पास two cos x, two cos x minus में थ्री साइन एक्स इंटू में आपका dx जो है वो dt के बराबर, ठीक है। अब देखो ये वैल्यू जाकर के अगर आप यहां पर रख देते हो तो ये क्या बन गया आपके पास, टू कॉस एक्स माइनस में थ्री साइन एक्स, तो ये बना one upon two integration टू कॉस एक्स माइनस में थ्री साइन एक्स dx, ये बन गया आपके पास dt, तो ये बन गया आपके पास dt और अपॉन में थ्री कॉस एक्स प्लस में टू साइन एक्स बराबर आपने t ले लिया, ठीक है। तो ये बन गया आपका one upon two log mod of t plus में आपका c बन गया। तो ये बना आपके पास one by two log t की वैल्यू यहां पर पुट कर देते तो आपके पास आएगा three cos x, three cos x and plus में आपके पास टू टाइम्स यहां पर साइन एक्स एंड प्लस में आपके पास सी निकल करके आ गया। ये हमको यहां पर इंटीग्रेशन निकल करके आ गया। क्लियर है? One upon two log three cos x plus में टू साइन एक्स प्लस में सी, ये हमको यहां पर इंटीग्रेशन यहां पर निकल करके आ गया। क्लियर है कि नहीं, जल्दी से बताइए। हो गया बच्चों कंप्लीट? इस तरीके से हम इसको इंटीग्रेट कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है बच्चों, integrate the function one upon cos square x into में वन माइनस में टेन एक्स का होल स्क्वायर। ठीक है, बहुत सिंपल है। अगर आप यहां पर इसको इंटीग्रेट करो विद रिस्पेक्ट टू एक्स तो क्या नजर आ रहा है, कॉस स्क्वायर एक्स को ऊपर लेके जाओगे तो बनेगा sec square of x upon में वन माइनस में टेन ऑफ एक्स का होल स्क्वायर। अब यहां पर अगर आप ध्यान से देखो तो लेट सपोज करो कि वन माइनस में टेन एक्स आपका बराबर है टी के, ठीक है। डिफ्रेंशिएट करोगे जीरो, टेन एक्स का डिफ्रेंशिएशन क्या होगा, सेक स्क्वायर एक्स, तो ये आपके पास बन गया यहाँ पर सेक स्क्वायर ऑफ एक्स, ठीक है, और इक्वल टू यहाँ पर dt अपॉन में dx। तो बेसिकली अगर आप ध्यान से देखो तो sec square of x into में dx बराबर बन गया dt, वो भी माइनस का dt। क्या बन गया, माइनस का dt। अप्लाई कर दो यहाँ पर, तो ये आपके पास बन गया यहाँ पर कितना, माइनस में dt अपॉन में वन माइनस में टेन एक्स को आपने t लिया है तो अपॉन में टी स्क्वायर। चलो जी, तो ये माइनस बाहर कर दो, t की power minus two plus one upon में minus two plus one and plus में c, तो ये आपका प्लस में कन्वर्ट हो गया तो बन गया वन अपॉन में आपका t, वन अपॉन में t प्लस में c, t की वैल्यू पुट कर दो तो वन अपॉन में t की वैल्यू है वन माइनस का टेन एक्स, वन माइनस में टेन ऑफ एक्स ये बन गया आपके पास, और प्लस में आपके पास c, ये इसका इंटीग्रेशन आ गया। क्लियर है? ये इसका इंटीग्रेशन हमको निकल करके आ गया। आया समझ में बच्चों? हो गया, क्लियर है? वन अपॉन वन माइनस में टेन एक्स और प्लस में सी आपके पास निकल करके आ गया। क्लियर? चलिए, तो इस तरीके से कंप्लीट होता है। आगे बढ़ते हैं, चलिए इसी तरह बच्चों integrate the function x plus one into में x प्लस लॉग एक्स का होल स्क्वायर अपॉन में x, ये दे रखा है। ठीक है बच्चों, x प्लस वन इंटू में x प्लस लॉग एक्स का होल स्क्वायर और यहां पर x। तो ध्यान से देखो, बहुत ही सिंपल है। अगर आप इसको ऑब्जर्व करो तो x प्लस लॉग एक्स को अगर आप ध्यान से देखिए, ठीक है, इसको भी अगर आप देखो तो ब्रेक कर सकते हो दो पार्ट में। वो कैसे ब्रेक कर सकते हो ध्यान समझिए। इसको अगर आप ध्यान से देखो तो पहली बात, कुछ बच्चे सपोज करेंगे कि हम यहां पर डायरेक्टली अगर हम लेट कर लें कि x प्लस लॉग x को अगर हमने t ले लिया, ठीक है, x प्लस लॉग x को t ले लिया, तो बेसिकली यहां पर क्या मिलेगा, वन प्लस में one upon x, one plus में one upon x equal to आपके पास dt अपॉन में dx ले लिया, तो ये बन जाएगा आपके पास, एलसीएम ले लो तो x प्लस वन अपॉन में x आ गया। सही है, बहुत सिंपल तरीके से आ रहा है। X प्लस लॉग x को t लिया तो वन प्लस में one upon x equal to dt by dx, x plus one upon x into में dx इक्वल टू आपके पास dt, तो x plus one upon x ये आपके पास dt बन गया, तो इंटीग्रेशन t स्क्वायर यहां पर dt आया, और ये सॉल्व करोगे तो t to the power three upon three plus में c, तो यहां पर वैल्यू पुट कर दो तो t की वैल्यू है x प्लस में log of x whole power three upon में थ्री प्लस में c, ये आपके पास आंसर निकल करके आ गया। क्लियर है, बहुत ही सिंपल है। सब्स्टिट्यूशन मेथड मतलब कि अप्लाई करते ही आपके लिए इंटीग्रेशन बहुत ही आसान हो जाता है। ठीक है, इससे इंटीग्रेशन आपका बहुत ही इजीली हम निकाल पाते हैं। चलिए जी, कंप्लीट हो गया। चलो इसी तरह बच्चों x to the power three into में sine tan inverse of x to the power four upon में one plus x to the power eight with respect to x, x के रिस्पेक्ट में इसको हमें इंटीग्रेट करना है। बताइए क्या करेंगे। अपने आप नजर आ रहा होगा कि जहां पर आपको यह नजर आया कि tan inverse x to the power four है, इसको अगर मैं t ले लूं तो इसका differentiation with respect to x क्या बनेगा, one upon one plus x to the power four का होल स्क्वायर, और ये बन गया आपके पास dt अपॉन में आपका dx, यही बनेगा। लेकिन अभी इतने में कहानी थोड़ी रुकेगी, साथ के साथ ये होने के बाद इनटू में d by d x of x to the power four, ये तो रह ही गया, चेन रूल अप्लाई हो रहा है, इक्वल टू आपके पास dt बाई dx बन गया। अब देखो तो ये बना four x cube, four x cube upon में वन प्लस में x to the power eight equal to आपके पास है यहां पर dt अपॉन में dx। तो अब आप देख सकते हो एक्स क्यूब अपॉन में one plus x to the power eight अगर हम चाहिए तो हम लिख सकते हैं यहां पर कि एक्स क्यूब अपॉन में one plus x to the power eight into में dx बराबर में dt अपॉन में फोर लिख लो। अब ये वैल्यू जाकर के यहां पर पुट कर दो तो ये बन जाएगा वन बाई फोर साइन, और ये बन गया आपके पास t इंटू में dt। ठीक है बच्चों, चलिए dt बाई फोर आ गया और ये बन गया साइन t। साइन t का इंटीग्रेशन बनेगा माइनस में one by four cos t plus में c, अप्लाई कर दो यहां पर, तो माइनस का one by four cos t की वैल्यू कितनी है बेटा आपके पास tan inverse x to the power four plus में आपके पास c, ये हमारा आंसर निकल के आ गया। ठीक है, ये वाला पार्ट तो पूरा हमने सपोज किया जो कि हमने यहां पर सिंप्लीफाई कर लिया। ठीक है, तो आंसर हमारे पास ये निकल के आया माइनस में one by four cos into में tan inverse x to the power four plus में c, ये हमको निकल करके आ गया। क्लियर है, आया समझ में? क्लियर है? चलो हो गया बच्चों कंप्लीट। चलो ठीक है, हो जाएगा, आगे बढ़ते हैं। चलो इसी तरह क्वेश्चन है बच्चों, Integrate the function e to the power two x minus में e to the power minus का टू एक्स अपॉन में e to the power two x plus में e to the power आपका माइनस में टू एक्स। इसको हमें क्या करना है बच्चों, इंटीग्रेट करना है विद रिस्पेक्ट टू एक्स। ठीक है, अब देखते ही घबराना नहीं, अरे बाप रे ये तो e to the power x, कुछ नहीं है क्वेश्चन में। सिंपल सा सोचो, अगर आपने लेट सपोज कि e to the power two x plus में e to the power minus में two x equal to t ले लिया, तो ये बनेगा आपके पास इसका differentiation with respect to x two into में e to the power two x, और ये बनेगा आपके पास e to the power minus two x और इंटू में आपके पास यहां पर माइनस का टू आएगा और ये आपके पास dt by D x आ जाएगा। क्लियर है? चलो तो ये बन गया आपके पास टू को कॉमन ले लो यहां पर, तो बनेगा e to the power two x minus में e to the power minus का टू एक्स इक्वल टू आपके पास dt बाई में dx। चलो यहां से क्रॉस मल्टीप्लाई, तो e to the power two x minus में e to the power minus two x into में आपका dx इक्वल टू आपके पास dt अपॉन में टू निकल के आ गया। क्या आ गया बच्चों, dt अपॉन में आपको टू निकल करके आ गया। ठीक है, तो ये अगर आप ध्यान से देखो तो ये क्या बना आपके पास dt अपॉन में टू, तो यहां से बन गया आपके पास वन बाई टू, ये बन गया dt और अपॉन में आपका ये t। तो अप्लाई कर दो तो one by two log mod t plus में c, तो ये बन गया वन बाई टू और ये बन गया लॉग और t की वैल्यू पुट कर देंगे यहां पर, तो e to the power two x plus में e to the power minus का टू एक्स एंड प्लस में c, ये आपका आंसर आ गया। क्लियर है? ये सिंपली यहां पर हमने बच्चों आंसर निकाल लिया। तो बिल्कुल बेसिक इंटीग्रेशन प्रोसेस अभी हमने देखी, यहां पर फॉर्मूले भी अप्लाई हो रहे हैं, कुछ आपका रूल भी अप्लाई हो रहे हैं, चेन रूल भी अप्लाई, मतलब कि बेसिकली डिफरेंशिएशन इंटीग्रेशन थोड़ा सा मिक्स है यहां पर। ठीक है, तो सब्स्टिट्यूशन मेथड आपका यही है। अब इस टाइप के क्वेश्चंस आपको जगह जगह पर मिलेंगे। अब हम आगे पर पार्शियल फ्रैक्शन, उसके बाद आपका जैसे कि थर्ड आपका था, उसको थर्ड मेथड कौन सा था बच्चों हमारा, इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स। ठीक है, तो उन सभी मेथड को हम आने वाले लेक्चर में अपना कवर करेंगे। अब बच्चों कुछ स्पेशल फॉर्मूलाज हैं, ठीक है, स्पेशल फॉर्मूलाज हैं जो कि सब्स्टिट्यूशन से ही निकल करके आते हैं।
जो कि आपको बिल्कुल अच्छे से लर्न रहनी चाहिए। वो कौन सा है? Integration of sec x into में dx आपके पास log sec x plus में tan x plus c के बराबर होता है। Integration of cot x into में dx जो होता है आपके पास log sin x plus में c के बराबर होता है। इंटीग्रेशन ऑफ, आई थिंक ये रिपीट हो गया, चलिए ये वाला एक बार और आपका रिपीट हो गया, इसको छोड़ दो, ठीक है। Now integration of cosec x into में dx बराबर आपके पास log cosec x माइनस में cot x प्लस में c के बराबर। तो यहां पर अगर हम देखें तो ये ना होकर के हम इसको चाहो तो ऐसे लिख लो, एक फॉर्मूला और है आपका, यहां पर लिख देता हूं, integration of tan x into में dx जो होता है बच्चों आपके पास, ठीक है, simple integration of tan x into d, एक सिंपल सा एग्जांपल से समझ लो कि बन कैसे रहा है tan x into dx। तो एक्चुअल में क्या बना, ये बना आपके पास sin x अपॉन में cos x इंटू में dx बन गया। तो अगर आप यहां पर cos x को t ले लेते हो तो क्या बन जाता है, cos x को t लेने पर बनता है माइनस में sin x इंटू में dx बराबर आपके पास बन जाता है यहां पर dt। तो बस अगर आप यहां पर अप्लाई करोगे तो क्या बन जाएगा, sin x dx equal to minus dt, तो ये बन जाएगा आपके पास माइनस में dt अपॉन में आपके पास cos x की वैल्यू t हो गई, तो बन जाएगा माइनस में log मॉड t हो गया प्लस में आपके पास c आ गया। तो यहां से अप्लाई करोगे तो माइनस का log t की वैल्यू अगर आप ध्यान से देखो तो ये आपके पास बन जाएगा कितना, cos ऑफ x, ठीक है, और प्लस में c। तो अगर आप चाहो तो इसको हम लिख सकते हैं log cos x को वन अपॉन माइनस को अगर आप इसकी पावर में लेके जाओगे तो वन अपॉन cos x बन जाएगा। तो एक्चुअल में ये आपके पास log sec x प्लस में c बनता है, ठीक है बच्चों। तो दो तरीके से रख सकते हैं, माइनस में log cos x plus c या फिर log sec x plus c। तो बेसिकली ये भी आपका एक तरीके से सब्स्टिट्यूशन से ही अप्लाई होकर के आ रहा है, ठीक है। तो ये दो बार रिपीट हो गया। उसके बाद cot x का आपके पास log sin x plus c, similarly ये, तो ये कुछ आपके सब्स्टिट्यूशन के कुछ स्पेशल फॉर्मूलाज हैं जो कि निकल के आते हैं, लर्न रहने चाहिए। Log tan x आपके पास log sec x plus c या minus log cos x plus c, log sorry integration of cot x into dx बराबर आपके पास log sin x plus c, sec x into dx बराबर log sec x plus tan x plus c और cosec x into dx बराबर log cosec x माइनस में cot x प्लस में आपका c। क्लियर? ये हमारे पास कुछ स्पेशल फॉर्मूलाज हैं जिनको अच्छे से लर्न करके रखिएगा, क्योंकि आने वाले क्वेश्चंस में जब हम अगले क्वेश्चन पर देखेंगे तो इसी टाइप के हमको प्रॉब्लम्स वहां पर मिलेंगी, ठीक है बच्चों। चलिए अब हम लेक्चर को आपका यहीं पर फिनिश करते हैं। नेक्स्ट क्लास में बचे हुए दो मेथड, जैसे कि आपके पास पार्शियल फ्रैक्शन, उसके बाद आपका इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स, उसको हम सॉल्व करेंगे और देन आपका डेफिनेट इंटीग्रेशन पर हम मूव करेंगे, ठीक है बच्चों। तो चलिए मिलते हैं अपनी नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए good bye, thank you so much to all of you.